कि एख एलो फुडी मैं सरब पोलि आपका स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल में आज हम आये हैं भेल पूरी की शॉप में मोती निगर की फेवरेट भेल पूरी की शॉप यहां पर तरह-तरह के भेल पूरी आपको मिलती है तो चलिए देखते हैं बेल-पूरी क यह जो शौप है ओम साई ओम के नाम से हैं भेलपूरी की शौप भेलपूरी से पूरी काफी चीज़े यहां पर मिलती हैं कि चलिए होनर से जाके बात करते हैं हम अजी सर अपने बारे में बताइए कुछ सर तो जो ओनर हैं हम उन्हीं से आज बात करते हैं सर क्या नाम है आपका अच्छा और सर आप यहां कब से लगा रहे हैं अच्छा इनका जो पूरा जो नेटवर्क है ओनलाइन में भी यह सर्व करते हैं कि देखिए रिस्ट्रेशन नंबर है और ऑनलाइन भी आपकी कहां कहां तक जाती है अच्छा मतलब कहीं से भी ऑडर आप दे सकते हैं मतलब और यह सभी के पास डिलीवरी एकदम फौंसती है समय पर यह देखिए वैलिड है और एकदम बढ़िया तरीके से बनाते हैं यह साल से तो अभी आप क्या बना रहे हैं सर भेल बूरी बना रहे हैं तो चलिए इसमें अच्छा कुशा आप, कि अधिए नम्कीन अधिए होगया यह बुजी आप मैं भी पाप्डिय का ईद्धी था हैं यह का डाल आपने दन्या वहाइब अधनिया होगया है यह लो हो गया प्रया जो गए तमाटर अब या नार और अज़ी और यह क्या डालनाएं यह कच्छा अच्छा आपके यह पूर्ट यह अच्छ ताकि अलग टेस्ट आए क्यों तैसाता बढ़ यह अच्छा तेस्ट है यह देखिए कितने कलर्फुल लग रही है यह बेल पुडि बन रही है ना यां डिया है अ कि मसाला है नमक कि आप लाइए इस मसाला डाला आपने दूसरी मसाला आपया आप आम्चूर और यह यह कौन सा मसाला है यह अपना मसाला नहीं है यह हरी चत्नी किसी से बाता है दनिया पुदिना अरी मीच और यह लाल चत्नी लाल चत्नी किसी से खजूर की पीठोई ज्यादा होता है अब यह लास्ट में इन्होंने लेमन जो यह प्लेट बन रही है इसका प्राइस क्या रखा हुए अपने 50 रुपे शुरू है देखी किस तरह से यह पूरी बन रही है और रेड़ी हो चुकी है अब सर्विंग के लिए यह त्यार है बिल्कुल करनीश इस पर इच्छा यह मैं टेस्ट कर रही है भेल पूरी तो इनसे भी मैं थोड़ा पूछूँगा कि किस तरह से यह यहां पर रेगुलरी आती है या किस तरह से रोज खाती है मैं यह आपको टेस्ट कैसा लगा इसका अच्छा रेगुलरली आप खाते हैं तो आपको यहां के सुआद में और आपने कहीं और भी आपने टेस्ट किया होगा तो उसमें क्या डिफरेंस लगा अच्छा जो यह लोकालिटी है वह एक्चुली जैसे जो हमारे व्यूर्स यहां पर पहुंचें क्या लेक्वालिटी है जो यह पर एक्जक्ट पोंच सकें मिलन स्रेमा रोड है हंजी मिलन स्रेमा रोड के बेकुल यह फंट पर हर्शा हाउस का जो लास्ट कॉम्लेक्स स्टेंड ख़तम होता है हंजी तो मतलब एक तरह से मैं बोल सकता हूं कि बेस्ट इन्हों ने भेलपूरी बनाई है इस पज़र से हम लोग से र हाइज सब्सक्राइब यह आपका विए लेका है काफी अच्छा लगा हमें और हम यही बोलेंगे कि जादा से जादा लोग यह आ पर आये और तेस्ट करें, जिस तरह से आपने बताया है कि यहां काफी अच्छा टेस्ट है, हालजिनिक है, बिल्कुल, पर्सक्वालेटी यह कि आपका कोई फ्राइट खाने का मन ना ओ, और कुछ हलका हाने का बनो और बेट भरना चाहिए तो यह बेस्ट पैस्ट काफी तरीके से आपने पर बहुत किस तरह नहीं है तो उन्से बोलना में करना हूंगा कर दो जबर्दाइब तेस्ट है इसका बोलना जैसी मेरे मुँमें भेल पूड़ी गई तो डिफेरेंट टैपस अ फ्लेवर आए खटा मीठा फ्लेवर नमकीन का फ्लेवर अनार जो मीठी चट्मी उसका फ्लेवर आया कह सकते हैं कि बैस्ट है एक दम यह आप आके जरूर ट्राइब करिए और इस चैनल को जादा से जादा शेर करिए लाइक करिए बैल आइकन जरूर प्रेस करिए और सारी नोटिफिकेशन ताकि आप तक जरूर पहुत सके अभी के लिए धन्यवाद